Good afternoon to all of you. ये मेरा पहला लेक्ट्टर है जो कि वेब टेक्नलोजी के स्टुडेंट्स के लिए रहेगा, जो कि मेरे BCA 6 समस्टर के स्टुडेंट्स हैं। और इसमें जो टॉपिक हम लोग कवर करने वाले हैं, वो जनरली हमारा एक most important topic है। web project क्या होते हैं, what is a web project and step included to develop a web project? तो इसमें हम यह सीकhएंगे कि web project actual में होता क्या है और उसके बाद इसमें क्या steps रहते हैं जो हमें किसी भी web project को develop करने के लिए follow करने पड़ते हैं। तो देखते हैं क्या है इसके लिए? तो सबसे पहले हैं लोग यह देखेंगे कि actual में एक web project होता क्या है तो यहाँ पर मैंने definition दे रखेंगे देखें a web project is the process of developing and creating a website activities in a network which are aimed at a predefined goal तो सबसे पहले चीज़ इसमें समझने वाली यह है कि web project जो होते हैं तो सबसे पहले हमारे website या web से related activities के होते हैं जनरली जब हम web की बात करते हैं तो हम बात करते हैं जो की accessible हो सभी के लिए या particular persons के लिए जैसे internet और internet दो चीज़े हम लोग जानते हैं internet as all of you know internet होता है हमारा network of network जैसे आप इस समय मेरी video देख रहे हैं तो यह internet के तुरू देख रहे हैं हमारे internet या internet से जुड़ी हुई होती है उसके आगे इसमें देखे है activities in a network which are aimed at predefined goals तो जब भी हम कोई web project लेते हैं तो हमारे लिए पहले से predefined goal होता है जब लाइक अगर हमें किसी school के लिए website डेवलप करके देनी हैं तो हमको पता होता है कि हमको इसमें क्या-क्या किस किस समय open है curriculum क्या है उसका यह syllabus क्या है उसके लावा news और events हम school की गैलरी जिसमें फोटो बगरा डाल सकते हैं तो हमारे लिए यह पहले से predefined होती है कि मैं इसमें क्या-क्या activities को involve करना है the network can be accessible for both for everyone as in the internet or only for certain people as in internet यह मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जब हम internet की बात करते हैं तो वह सभी के लिए accessible होता है लेकिन जब हम internet की बात करते हैं तो वह उनी users के लिए accessible होता है जिने उसकी permission दी हुई होती है the goals of web project is the transfer of static and dynamic content both directly to end users अब इसमें दो चीज़े आती हैं जब हम web project develop करते हैं वह या static होगा या dynamic होगा अब आप इसमें मुझसे पूछेंगे कि static web project क्या होता है और dynamic web project क्या होता है static web project वह project होते हैं जो कि static होते हैं मैंने आपको पहले बताया है stms, css और javascript तीन चीज़ें यहां पर हमारी use होती है जो हम लोग stms, css और javascript के तुरूँ चीज़े बनाते हैं वह हमारा front end कर लाता है और जो हम database जो कि हम पहले subject पर सुके हैं dbms database management system वह हमारा database के handling के लिए होता है तो वह site जो कि simply front end में बनी होती है static site चलाती है इसमें हम directly कोई हमारे पास dashboard वगारा नहीं होता जिसके तुरू हम इसमें कोई change कर सके लेकिन जो dynamic website होती है उसमें हमको इस proper dashboard गिया जाता है जिसके थुरू हम अपनी site में change कर सकते हैं develop generally अब web project special तो बहुत सी field है जिन में web project को हम लोग develop कर सकते हैं लेकिन generally schools के लिए, university के लिए, industries वगारा के लिए जो हम लोग project develop करते हैं वो उसके इंदर consider हो सकते हैं अब वो software की form में भी हो सकते हैं और हमारी aesthetic website के sense में भी हो सकते हैं या फिर हमारी dynamic website के sense में भी हो सकते हैं आप railway और airlines का reservation system भी use करते हैं वो भी हमारा एक web project होता है जो कि सबके लिए accessible होता है through internet but हमें जो permission होती है वो बहुत ही limited होती है जैसे हम लोग अपने railway के IRCTC का login करते हैं तो हमें particular reservation और train की timing के लिए ही feature दिया गया होता है कि हम अपना reservation कर सकते हैं, ticket booking कर सकते हैं और उसके अलाबा हम अपना जो train का schedule है वो सारा हम देख सकते हैं तो यह हमारे particular web project के अंदर होने वाली activities हैं, हमने यहां पर यह देखा कि web project actual में होता क्या है यह internet और internet दोनों पर accessible होता है, static और dynamic side के होती है, उसके लाबा कुछ field देखीं, जो कि हम लोग के web project के बनाने के लिए सबसक्रोशल field होती है हम जो अगला step लेंगे वो है steps in developing a web project, इसमें हम यह देखेंगे one by one कि हमारा जो steps हैं, वो web project को develop करने के लिए क्या क्या होते हैं तो यहां steps को समझते हैं, जो हम लोग यहां पर लेते हैं generally कब लेते हैं, जो हम किसी web project को develop कर रहे होते हैं तो इसमें पहला step जो होता है, हमारा client briefing का, कौनसा step होता है हमारा client briefing का, जहां पर देखें मैंने mark किया है client briefing तो आप इसमें क्लाइंट के बियाब पर बनाना होता है दो चीजी हमारी लाइट में होती है या तो प्रोडक्ट या सर्विस अगर हम किसी को कोई प्रोडक्ट डिलिवर कर रहे हैं आप कहीं किसी भी शॉप से अपने भी मोबाइल पर्चेस करके लाते हैं तो वह प्रोडक्ट है तो प्रोडक्ट जो भी खरीदता है वह कस्तमर कहलाता है लेकिन जैसे आप अपने मोबाइल पर इंटरनेट वगारा को एयर टैल के तूँ या वाटेवर किसी भी कंपनी के वह प्रोडक्ट कि लिए अपने स्रविस प्रोडक्ट की वह भी हमारे लिए अब स्कूल की चाहिट का ना चाहते है तो हम उसकी प्रिंसिपल या मैंगे जो भी होंगे उसकी अधोर्री के पास जाते है और उनसे बात करते ह। कि उनको सब्सक्राइब करते हैं उसके बाद सब्सक्राइब इन्फोर्मेशन का आसब थे एग फिल्खन जोटी थे bezot करते हैं कि हम इसमें क्या पॉसिबिल्टी को कर सकते हैं और किन पॉसिबिल्टी को हमें करना होगा क्योंकि कुछ चीज़े ऐसी होती है जिसको हम कर सकते हैं और कुछ चीज़ ऐसी होती है जिसमें हमें अमेडमेंट करना होता है और क्लाइंट को यह बताना होता है कि दूसरा स्टेप हमें इसके लिए यह दूसरा वे लेना होगा तो यह हमारा का एक स्टेप होता है दूरीं अब्यब टोकर्ट में उसके बार हमारा gegeben नसथा क्या अधायू स्टेपन कर रहा है Information analysis कौन कर रहा है हम लोग जो की company है website development की या web development की वो analysis कर रही है और वो client को बता रही है कि क्या चीज़े possible है और किस तरीचे से possible जब हम client को अपनी चीज़े समझा चुके होते हैं तो उसके बाद after the discussion with client हम लोग statement of work बनाते हैं जिसमें वो सारे steps होते हैं जो की हमें web development की उस particular project क को पूरा करने के लिए यूर करने हैं ठीक है तो statement of work में आप particular वो सारे steps note down कर लेते हैं जिसको हमको करना है इसको flow chart के sense में भी अगर हम लोग करते हैं जैसे हम लोग algorithm में flow chart करते हैं तो उस sense में हमारे लिए काफी easy हो सकता है तो इसे company to company यह vary करता है कि statement of work कैसे बनाया जाए तो हम लोग हमारा next step है वह है US and UI design तो यूएस का means होता है हमारा user experience और UI का मतलब होता है interface देखिए यूएस का अगर हम बात करें तो यूएस हमारी क्याती होती है user experience अगर हम लोग कहीं पर भी यूएस को use करते हैं तो यह हमारे यूएस जो represent करेगा वह user experience को करेगा अगर हम लोग UI कहीं पर लिखते हैं तो यह हमारे user interface को represent करेगा ठीक है UX for user experience and UI for user interface होगा ठीक है तो UX और UI design पर हम लोग पर देखते हैं और आकर में UX और UI design होता है तो हम उसके experience या उसके अंसार अपने user interface को design करना होता है अब आप यह पूछेंगे कि user interface क्या होता है किसी भी साइट पर जो हम लोग जाते हैं चाहिए वो Facebook हो Twitter हो या पिर आप अपने college की जाते हैं उसका college ये किसी भी college की साइट पर जाते हैं तो जो आपको दिखाई देता है सामने से दिखाई देता है मैंने आप लोगो पहले भी lecture में बताया है कि HTML CSS और Java script के प्रूप जो front end develop होता है उसमें आपको जो दिखाई देता है वो आपका user interface होता है इसे UX जो दूजी चीज होती है वो यूजर experience होता है उसे हम यूजर experience इसलिए कहते हैं क्योंकि हमें according to user उसको developer करना होता है तो next step में हम लोग इसी को consider करने वाले हैं देखिए next step आपका क्या है आछा है जो आप लोगों को मैं कई बार बता चुका हूं जावा स्क्रिप्ट आप सभी को पता है कि अगर हम लोग बात करें स्टी अमल की तो हाइपर टेक्ट मार्क लेंग्वेज होता है जिसमें कि हम लोग अपना डेलप्मेंट करते हैं जो कि हमारी कम्प्लीट वेब पेज की इस्टाइलिंग के लिए होता है और जावा स्क्रिप्ट आपको मैंने बता है वैलिटेशन के लिए होता है जैसे हम लोग कोई भी पॉन भरते हैं मालीजे और हमको मॉबाइल नमबर भरना है और वो हमें कितने डिजिस का रखना है तो अगर आप मोबाइल नमबर नहीं रखते हैं तो आपको इस मेस्ज देता है कि प्लीज एंटर दा करेक्ट मोबाइल नमबर ये काम हम लोग जनरली जावा इसकिस्ट के ठूर करते हैं तो ये हमारा फ्रंटेंड डेवलप्मेंट का स सब्सकिल अब हम लोग से इस सब्सक tragies सब्सक्राइं के वि辜ा वक्रेख करें तो याप देस्ट करते हैं हैंग युद बता है कि होई भी सब्सक्राइब करते हैं अगर हमें कोई विचछा की प्लेघुड करना है तो हमारे लिए नहीं प्रोवाइड करा जाता किसी तरीके का जिसके तुरू हम लोग चेंड कर सकें लेकिन जब हम डाइनमिक साइट की बात करते हैं जैसे आप लोग अपने रेलकर्ण युनिवस्टी के फॉर्म बढ़ते हैं या फिर किसी और चीज का फॉर्म बढ़ते हैं तो उसके पीछ इस्टुडेंट के फादर नेम इस्टुडेंट की क्लास यह सारी चीजिए हमें टैबुलर फॉर्म में अपने डेटाबेस में स्टोर करके रखनी होती है तो इसमें जन्रली डेटावेस के फील्ड में हम दो कौन-कौन से सॉफटर यूज़ करते हैं मैंने पहले भी आप किया और बहुत तरी कंप्यां जो करते हैं हमारे रहोते हैं जो कि यूज़ करे जाते हैं तो आप एक हमारा में जिए साइवेस के करेंगे अब हैं कौना होगा अब अगला वाला वहां है वह काफी इमपॉर्टेंट होने वाला है क्यूंकि होता है वह तो हमारा वर्क पर बेहुत ज्यादा डिप्पइंड करता है कि हमारा जो भी वर्क हमने अब तक किया है वो सही है या नहीं है टेस्टिंग दे तर टेस्टिंग होती है धिएट्से से बाइनर य टेस्टिंग करता है जैसे मैंने अगर कोई प्रॉजक्ट डेवलप्स किया तो वह एंस पर दा कस्समर नीज चल रहा है या नहीं चल रहा है मैं अपने एंड पर चेक करूंगा ठीक है उसके बाद हम लोग क्या करते हैं उस प्रॉटक्ट का या पुस्वरी हमारे वेब कुछ समय तक वह अपने पर्टिकुलर एक सैंपल ऑप के साथ उसको यूज करता है चाहर। हम उसको हम लोग करता है यह कई आपका रिपीट कर पकता है यह डिपेंड करता है कि आपका जो कस्टमर है वो कितनी जल्दी सचिस्पाई हो जाता है और वो उसकी रिक्वार्डमेंट को कितनी जल्दी फुल्सिल कर पाता है उसके बाद हमारा लास पेस आता है जो आप लोग को क्लिर हो जाना चाहिए देखते ही प्रोजेक्ट डिलि कर जाता है और वर्टयों बजता है लेंकर वेंट के अनुट के इसको चलते देना होता है जैसे माल उन दृट जो मेरे को एक स्कूल की सब्सक्राइब तो मेरे को क्या करना होता है अगर वो एक डायिक वेस्ट है वो यह चाहते हैं कि हमारे जिए इवेंट वगाइडरा रोज ते रोज अपडेट हूं उसके लबा हमारे student यतने enroll है हमारे school में वो सारे update हो तो उसके लिए हमें innate environment को पर उनके place पे install करके देना होगा तो project delivery हमारा तब तक चलता है जबतक हमारा client के face में या client के environment में हम लोग particular अपने product को install करके और चलाके नहीं देज़कते तो यह हमारे वो particular steps हो गए जो कि किसी भी web project for development में हमको follow करने होते हैं अगर इनमें से आप कोई भी step छोड़ते हैं तो कहीं न कहीं ऐसा नहीं है कि आपका software develop नहीं हो पाएगा लेकिन software की करक्ट में से कहीं न कहीं एक सवाल होगा या testing का face आपका बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तो यह मैंने इसमें सारे steps चुकि web project for development के लिए कवर होने चाहिए वो सारे कवर करा दी हैं तो thank you so much to all of you आप लोगों ने आज web project के बारे में समझा और steps क्या-का include होते हैं उसमें वो सारा समझा यहां पर अगर किसी को कोई भी query होती है कोई problem होती है तो देखे मैंने mail id आपे mention कर दी है आप मुझको mail कर सकते हैं और मैं उससे reward कर दूंगा आपको जो भी आपकी query होगी तो thank you so much to all